वोल्ड स्मित के एड्यूकेशन के छटे बाग में आपका स्वागत है आईए मेहलाओं के गले के लोकट के बारे में थोड़ी सी जानकली देते हैं कि किस प्रकार से छोटा सा एक लोकट एक इस्त्री की शोगा बन जाता है बहुत ही खूंसुर ज़ेशता है तो लोकट बनाने से पहले कम से कम तीन साड़े तीन ग्राउंड फाइस कैरड का या तेईस कैरड का सोना चाहिए उस सोने को आईर्म के उपर चोरस कर मशीन में उसकी पत्ती खीची जाए प्रथम तो हम डाई का देखते हैं कि एक डिजन आपको दिखाए जा रहा है कि किस प्रकार प्रथम उसकी तीन चार पांच छे छे प्रकार के ये पान प्रथम डाईयों से काटे जाएं और उसके पीछे फिर और डिजन हैं प्रथम ये डाईयां काटी जाएं उसके बाद कुछ सोना से तार खीची जाए और तार खीच करके उसे चोटे चोटे बारी गरवे बनाए जाएं जो इसके इन डाईयों के चारों तरफ लगाए जाएंगे तो ये लोकट कम से कम आदे घंडे के अंदर त्यार हो सकता है बहुत ही कम समय के अंदर ये लोकट त्यार होता है और दूसरा लोकट है ये तारों मला इसके अंदर गोल सप्रिंग बनाए जाता है बारी तारे खीच कर दो तारे आपस में मिला करके एक सप्रिंग त्यार हो आया ग्याया हैактиि सिपार ये कि आपकार का इसी परकार ये के का अर्कार इस परकार इस परकार ये चत्रुमुल Archives के अकार ब audi बिनाया सकता है और इसके भी उपर ओपर उपर चैन के लिए इच से लगा-ल 44 कर जाया जब अश्वनी है तो अश्वनी आ रहे है तो उसके उपर एक कटे हुए पेंडल लगा दी जाते हैं पीच में चैन क्रोस कर दी आती है और कई महलाएं मंगल सुत्र के अंदर भी एक लोपट ऐसा ही लोपट दोनों प्रकार का लोपट मंगल सुत्र चारों तरफ बना करके जैसे उसमें काली दानी होते हैं तो डालकर पह भी बहुत अच्छा लगता लगता है वह उसके बाद जोड़ने के बाद प्रतर मंतार खागे कर रियंग करके तो को पहना दी जाता है यह थोड़ी सी लोबंड बनाने की कला और उसमें यह डिजैन आपको दिखाएगे आगे के लिए करमशा और भी जानकरेगी जाएगी